जो हम N-States का chapter discuss कर रहे हैं फर्स्ट जो हमारे पास lecture से हमने basic concepts discuss किये about N-States अब हम कुछ drugs discuss करेंगे one by one के Sellecoxy, Meloxicam, Pyroxyam, Diclofenic, Flurbiprofen, Ibuprofen वगएरा एक-एक drug को अलग-अलग से discuss करेंगे ताके आपको तकरिबन जितनी daily life की NSAIDs हैं उनकी समझ आ सके Starting with the Sellecoxy, Sellecoxy is a Cyclooxygenase 2 selective inhibitor है अच्छा इसके market में जो available brands हैं वो Newzip के नाम से आती है या Sulbex के नाम से बहुत ही famous brand है इंडिया पाकिस्ताने बड़ी आसानी सी मिल जाता है GEDS Pharma की यह product है और जो इसकी dosage form है वो capsules है 50 mg, 100 mg, 2 mg और 400 mg में available है GEDS Pharma के नाम से इसका brand famous है Clinical Indications क्या है यानि कौन से बीमारियों में इस्तिमाल होता है तो acute pain या primary dysmenoria यानि कि अगर आपको अचानक से दर्द महसूस हो रहा है या specifically female में जो dysmenoria है उसके लिए आप इस्तिमाल करते हैं पर-oral initially आप ले सकते हैं या फिर आप 200 mg से भी start ले सकते हैं as per needed आप यह ले सकते हैं और तक्रीबन दिन में दो बार आप यह drug ले सकते हैं यानकी daily dosing 2 है फिर आपके पास है enkylozing spondylitis अब यह क्या है देखिए कभी-कभी हमारी body में inflammation होती है और specifically जो हमारे पास vertebral column यानि जो आपकी पास backbone होती है इस condition में backbone की जो है vertebrae आपस में fuse कर जाती है तो जब यह fuse कर जाएंगी तो यह इतना शदीद pain होगा कि आप even न जुक पाएंगे न सही से चल पाएंगे तो बहुत severe kind of pain होगा ऐसी condition में तो 200 mg की आपके पास drug per oral लेते हैं once daily या आप इसको divide कर सकते हैं या डिवाइड दिन में दो बार ले सकते हैं और अगर कोई effect नहीं आ रहा even after six weeks यानि तक्रिवन आप महीना डेड़ महीने इस्तेवाल करके भी effect नहीं आता तो 200 mg की ड्रग ले सकते हैं per oral once daily या दिन में दो बार फिर rheumatoid arthritis यह भी similarly हड्यों में या जोड़ों का ही दर्द है इसमें 100-200 mg of drug ले सकते हैं per oral यानि के capsule की फॉर्म में और दिन में दो बार भी ले सकते हैं फिर है familial adenomatis polyposes अब यह क्या है यह एक cancer like condition है लेकिन अभी cancer इंसाम को हुआ नहीं होता पॉलिप्स बन जाते हैं जैसे के यह membrane है आपकी इस तरह से पॉलिप्स बन जाते हैं और यह सर्फ familial है यानि यह नसल दर नसल यह विमारे चलती है आपको आपके वालदयन से मिली होगी या उनको उनके वालदयन से आई होगी ऐसे condition में जब दर्द में हसूस करें तब भी 400 mg की ड्रग लेते हैं पर और यह दिन में दो बार आप लेते हैं तो डैट इस दव मेंजर इंफर्मेशन अबाउट सेलिक ऑक्सिड जो के साइकल ऑक्सिजिन इस टू इनिविटर है कैप्सूल की फॉर्म में आती है और फेमस ब्रैंड जैसे न्यूजिव है यह सलबैक्स या सिरी ब्लैक्स जो है इसके मेजर ब्रैंड है